नमस्कार दोस्तों, Kabaddi Adda पे आपका स्वागत है। हम एजेड अकेडमी को धन्यवाद कहना चाहते हैं हमारे साथ ये वीडियो शेयर करने के लिए। आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि स्पीड को kabaddi में किस तरीके से बढ़ाया जा सकता है, एजिलिटी और रिएक्शन टाइम को कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है और इन सभी चीज़ों को करने के लिए कौन कौन सी एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, अभी हम यहाँ पे हाई नी जंप कर रहे हैं। जैसे ही कोच विसल बजाते हैं, इनकी स्पीड को ये बदल देते हैं। हाई नी जंप करने से आपकी कार्डियो इम्प्रूव होती है, कोर कोऑर्डिनेशन और फ्लेक्सिबिलिटी भी इम्प्रूव होती है। इसमें हैंड और लेग का कोऑर्डिनेशन बहुत ज़रूरी होता है। अब आप वीडियो में देख सकते हैं ये लोग स्प्रिंट की प्रैक्टिस कर रहे हैं। kabaddi के लिए पचास मीटर का स्प्रिंट करना बहुत ही आवश्यक है। आप पूरे स्प्रिंट के दौरान हंड्रेड परसेंट दीजिए, अपना पूरा एफर्ट उस स्प्रिंट में लगाइए शुरू से लेके अंत तक। हर स्प्रिंट के बीच में आप छोटा छोटा ब्रेक ले सकते हैं और आपको कम से कम ये दस बार रिपीट करना होगा। इसके बाद अब हम देखने वाले हैं कि शटल रन किस तरीके से किया जाता है। शटल रन हमारी स्पीड को बढ़ाता है, पावर को बढ़ाता है, एजिलिटी को बढ़ाता है, कोऑर्डिनेशन और स्ट्रेंथ भी बढ़ाता है। जैसे ही कोच विसल मारते हैं वैसे ही ये लोग अपना डायरेक्शन चेंज करते हैं, जिससे कि एजिलिटी में बहुत ही फ़र्क पड़ता है, आपकी एजिलिटी बहुत अच्छी हो जाती है। अब अगला हम देखने वाले हैं फ्रंट एंड बैकवर्ड रन। जैसे ही कोच विसल बजाएंगे ये लोग पूरी तेज़ी के साथ सामने की तरफ भागेंगे और अगले विसल पे वापस पीछे की तरफ भागेंगे, उसको कहते हैं बैकवर्ड रनिंग। इसके बाद हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि साइडवेज शटल रन किस तरीके से किया जाता है। kabaddi में साइडवेज रनिंग बहुत ज़रूरी होता है और उसी को इम्प्रूव करने के लिए ये साइडवेज शटल रन किया जाता है। इसके बाद हम हम इस वीडियो में देखेंगे कि रिएक्शन टाइम को कैसे इम्प्रूव किया जाता है। रिएक्शन टाइम इम्प्रूव करने के लिए हम काफ़ी सारे अलग अलग तरीके के एक्सरसाइजेस यूज़ कर सकते हैं और रिएक्शन टाइम kabaddi में बहुत ही ज़रूरी होता है। ये पहले पुशअप मारेंगे और जैसे ही कोच विसल बजाएंगे ये लोग भागना शुरू कर देंगे और अगले विसल में वापस पुशअप करना शुरू करेंगे।
अब आप देख सकते हैं ये सिटअप्स कर रहे हैं, इसको क्रंचेस भी कहते हैं। जैसे ही कोच विसल बजाते हैं ये लोग उठकर टर्न लेते हैं और भागना शुरू कर देते हैं। भागते टाइम इनको अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा, जैसे आप स्प्रिंट में देते हैं। सबको एक साथ भागना ज़रूरी है, इससे आपकी रिएक्शन टाइम इम्प्रूव होती है। अब आप देख सकते हैं ये लोग फ्रॉग जंप एंड रन कर रहे हैं। जैसे ही कोच विसल बजाते हैं ये लोग भागना शुरू करते हैं और अगले विसल पे वापस ये लोग फ्रॉग जंप करना शुरू करते हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये लोग ऑन the spot jump कर रहे हैं और जैसे ही कोच विसल बजाते हैं ये भागना शुरू करते हैं टर्न लेके। अगले विसल पे फिर रुकते हैं और ऑन the spot jump करते हैं। ये एक्सरसाइज बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आपको आपके रिएक्शन टाइम को और अपनी स्पीड को बढ़ाने के लिए। अब आप देख सकते हैं कि ये लोग जैसे ही कोच विसल बजाते हैं भागना शुरू करते हैं और अगले ही विसल पे ये लोग रुक जाते हैं। ये भी आपको आपके रिएक्शन टाइम को और स्पीड को बढ़ाने में, एजिलिटी को बढ़ाने में मदद करता है। अब आप देखेंगे कि हम यहाँ पे kabaddi फुटवर्क कर रहे हैं बैक एंड फ्रंट। kabaddi में पूरा समय फुटवर्क करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आप मैट पर एक जगह पर रुक कर नहीं खेल सकते, आपको सारा समय अपना फुटवर्क चलाते रहना है। तो उसके लिए हम इस तरीके से प्रैक्टिस करते हैं। अब हम यहाँ पे रन, ट्रैक रनिंग में आ गए हैं। यहाँ पे जब कोच विसल बजाएंगे तो वो अपनी शुरुआत स्लो जॉगिंग से करेंगे और अगले ही विसल में वो लोग फास्ट स्प्रिंट लगाना शुरू कर देंगे। ये हम हर विसल पे चेंज करेंगे, हर विसल पे स्पीड चेंज होगी। स्लो जॉगिंग बहुत ही ज़रूरी होगा इस दौरान रिकवरी के लिए, क्योंकि जब आप स्प्रिंट लगाते हैं तो आप अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं और उसके बीच में आपको रिकवरी के लिए स्लो जॉगिंग करना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, कोच जैसे ही विसल बजाते हैं ये लोग तेज भागना शुरू करते हैं और अगले ही विसल में वापस धीरे से भाग जॉगिंग करना शुरू करते हैं। आप इस वीडियो में इनको सिर्फ एक ही राउंड लगाता हुआ देख सकते हैं, लेकिन जब आप इस चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे तो आपको शुरुआत में ही कम से कम पाँच राउंड लगाना ज़रूरी है और धीरे धीरे जब आपके लिए ये पांच राउंड इजी होने लगेंगे तो आप अपने राउंड्स बढ़ा सकते हैं।
आप इन सभी एक्सरसाइजेस की प्रैक्टिस करिए घर पे और उसके बाद जब आप मैट पे देखेंगे आपकी स्पीड, आपका रिएक्शन टाइम, ये सभी अपने आप से इम्प्रूव होने लगेगा। हमारे साथ ये पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करें। आपके कोई भी क्वेश्चंस आप कमेंट पे लिख सकते हैं। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और Kabaddi Adda को सब्सक्राइब करें।